साथ्यों जब यूग बदलने वाले परिवर्टन होते हैं तो वो अपना समय लेते हैं तीन साल पहले जब हमने राष्ट्रिय शिक्षा निती की गोश्णा की थी तो एक बहुत बड़ा कारिश्षित्र हमारे सामने था लेकिन आप सभी ने राष्ट्रिय शिक्षा निती को लागू करने के लिए जो करतव्य भाव दिखाया जो समर्पन दिखाया और खुले मन से नए विचारों का नए प्रयोगों का स्विकार करने का साहत दिखाया यह वाकई अभिभुत करने वाला है और नया विश्वास पैदा करने वाला है आप सभी ने इसे एक मिशन के तौर पर लिया है राष्ट्रिय शिक्षान नीती में कि ट्रेडिशनल नौलेज सिस्टिम से लेकर कि फिचरिस्टिक टेकनोलोजी तक कि उसको बराबर एक बैलेंस वे में उसको एहमियत दी गई है कि प्रात्मिक शिक्षा के शेत्र में कि नया पाठकम तयार करने के लिए छेत्रिय भासाओं की पुस्तके लाने के लिए उच्च सिक्षा के लिए देश में रिसर्च इकोसिस्टिम को मजबूत करने के लिए देश का सिक्षा जगत के सभी महानुभावों ने बहुत परिस्रम किया है देश के सामा न्यनागरिक और हमारे विद्यार्थी नई व्यवस्था से भली भाती परिचीत है वो यह जान गए है कि 10 प्लस 2 एजुकेशन सिस्टिम की जगह अब 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 यह प्रणाली पर अमल हो रहा है पढ़ाई की शुरुवाद्य अब तीन साल की आयू से होगी इससे पूरे देश में एक रुपता आएगी हाली मैं साउसद में नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन बील पेश करने के लिए केबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है राष्ट्रिय सिक्षा निती के तहत नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्ग भी जल्द ही लागू हो रहा है मुझे बताया गया है कि फाउंडेशन स्टेज यानि तीन से आठ साल के बच्चों के लिए फ्रेमवर्ग तैयार भी हो गया है बाकी के लिए केरिकुलम बहुत जल्द ही हो जाएगा स्वाभाविक तोर पर अब पूरे देश में सिबी एस्टी स्कूलों में एक तरह का पाठिक्रम होगा इसके लिए NCRT नई पाठिपुस्तके तयार कर रही है तीसरी से बारवी कक्षाओं तक लगभग 130 विश्वयों की नई किताबे आ रही है और मुझे खुशी है कि क्योंकि अब सिख्षा छेत्रिये भाषाओं में भी दी जानी है इसलिए पुस्तके 22 भारतिये भाषाओं में होगी पुस्तके पुस्तके बारतिये है